तो क्या कारण मान रहे हैं, क्या भजन लाल की जो लीगेसी थी लोग उसी को ही फॉलो कर रहे हैं अभी?
देखिए, जात पात की राजनीति हम करते नहीं है।
लेकिन लोग कह रहे हैं हमें नजर ही नहीं आ रहे, सड़कें टूटी पड़ी हैं, मूलभूत सुविधाएं, पानी है।
सीवरेज लाइन, ड्रेनेज और पीने की पाइपलाइन बहुत बड़े काम है ये, वो बिछाए जा रहे हैं। कोई एक दिन में मुझे कोई तरीका, कोई उपाय बता दे कि एक दिन में ये तीनों काम कैसे किए जाए, मैं वैसे कर लूँगा। देखिए, सरकार बन रही है, एफ एन बट का सवाल नहीं है, सरकार ज़रूर बनाएंगे। जो कांग्रेस पार्टी के लोग हैं ये तो सिर्फ शोर मचाते, लेकिन दुकान में माल नहीं है इनके। सरकार ज़रूर बनाएंगे। दस साल से बहुत ही ईमानदारी के साथ हमारी सरकार ने काम किया है।
आपके फादर जो है सीएम पद के दावेदार हैं, अपनी लीगेसी को लेकर भी भजन लाल की और काम को लेकर भी।
हमारे चौधरी भजनलाल परिवार के द्वार पे या भाजपा पार्टी के द्वार पे कोई भी काम लेकर आता है, मैं ये तो नहीं पूछना कि आपकी जात क्या है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी, मैं हूं आपके साथ रिंकी बत्रा। हरियाणा में 90 विधानसभा सीटों पर चुनाव है और ऐसे में आदमपुर हलके की बात ना की जाए ऐसा तो हो ही नहीं सकता। पिछले छप्पन सालों से चौधरी भजन लाल का इस सीट पर दबदबा रहा है। इस वक्त हमारे साथ उनके पोते Bhavya Bishnoi मौजूद हैं जो अपना राजनीतिक करियर का दूसरा चुनाव लड़ रहे हैं। भव्य जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत धन्यवाद रिंकी जी, और आदमपुर में स्वागत है आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। इस बार देखें बाई इलेक्शन ज्यादा टफ था या ये 2024 का विधानसभा ज्यादा टफ है?
देखिए, टफ ना तो वो था ना ये है, लेकिन मैं ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं कह रहा आपको, मैं कॉन्फिडेंट रहता हूँ क्योंकि छप्पन साल जैसे आपने जिक्र किया, आ, कोई मामूली बात नहीं होती। छप्पन सालों से चौधरी भजनलाल परिवार ने यहाँ के हमारे छत्तीस लोगों के विश्वास को कायम रखने का प्रयास किया है और आदमपुर की जनता ने भी बुरी से बुरी परिस्थितियों में हमारा साथ दिया, हमें आशीर्वाद दिया है। तो बहुत ही गहरी जड़ें हमारी है, बहुत विकास करने का हमने प्रयास किया है। और डेढ़ सालों की बात करूं तो मैंने 800 करोड़ के विकास कार्य को अंजाम देने का मैंने प्रयास किया। तो इन सभी तमाम चीज़ों को देखते हुए मुझे विश्वास है कि एक बार फिर आदमपुर की भली जनता मुझे उनकी सेवा करने का मौका देगी।
अच्छा भव्य जी, पिछले छप्पन सालों से चूंकि भजनलाल परिवार का ही कोई ना कोई विधायक इस सीट पर जीतता रहा है, ना तो इतने बिश्नोई हैं इस सीट पर, सबसे अधिक जाट वोटर्स हैं, तो क्या कारण मान रहे हैं, क्या भजनलाल की जो लीगेसी थी लोग उसी को ही फॉलो कर रहे हैं अभी?
देखिए, जात पात की राजनीति हम करते नहीं। अगर ऐसा होता तो पूरे हरियाणा प्रदेश में पॉइंट शायद पॉइंट जीरो वन परसेंट बिश्नोईज है, तो हम तो छत्तीस बिरादरी की बात करते हैं। और आदमपुर में जैसे मैंने कहा कि यहाँ के सारे लोग हमारे परिवार के लोग हैं और जो विश्वास जिसकी मैं बात कर रहा था, हमने बड़ी मेहनत के साथ, खून पसीने के साथ तीसरी पीढ़ी सेवा में आ गई है।
हमने प्रयास किया है और साथ तमाम चीज़ों को देखने के बाद हमारे जो आदमपुर के लोग हैं मतदान करते हैं। और यहाँ पे कोई जात पात की बात नहीं है, यहाँ पे दो प्रकार के वोटर हैं। एक वो है जो हमारे चौधरी भजनलाल परिवार के पक्ष के हैं और एक है जो विपक्ष के हैं। और हम प्रयास करते हैं कि जो विपक्ष के लोग हैं उनको हम अपने परिवार में जोड़ने की कोशिश करें और हर बार हम कामयाब भी रहते हैं, क्योंकि आप देखोगे तो हर चुनाव में हमारी बढ़त होती है। और इस बार भी मुझे उम्मीद है, क्योंकि पिछले कई हफ्तों से बड़ी संख्या में ऐसे परिवार हमारे साथ जुड़े हैं जिन्होंने शायद आज तक कभी हमें वोट ना दिया हो। तो बहुत अच्छे संकेत है, उनका आभार भी व्यक्त करता हूँ, उनको भरोसा दिलाता हूँ कि आने वाले समय में उनका भी मैं विश्वास कायम रखने का काम करूँगा।
अच्छा, आप कह रहे हैं 800 करोड़ के काम हुए हैं, लेकिन लोग कह रहे हैं हमें नजर ही नहीं आ रहे, सड़कें टूटी पड़ी हैं, मूलभूत सुविधाएं, पानी है, वो सबसे बेसिक है। देखिए, पानी, ट्यूबवेल के कनेक्शन लोगों के काफी ज्यादा जरूरी है। आपके पिता से अभी हमारी बात हुई थी तो उन्होंने हमें पूरी लिस्ट दिखाई थी कि ये काम हमने किए हैं। क्या आप भी वही लिस्ट लेकर चल रहे हैं?
हाँ, देखिए लिस्ट वहाँ पड़ी है, सही कहा आपने। देखिए लिस्ट, हमें वैसे लिस्ट की आवश्यकता नहीं है। अब लोग कह रहे हैं, ये मैं कहता हूँ विपक्ष कह रहे होंगे, क्योंकि लोगों की ज़बान पे तो ये बात है कि काम हो रहे हैं और लोग बड़े समझदार हैं। अब ऐसा तो नहीं है कि अगर सड़कों का काम है, जो समय उसको लगता है वो तो लगेगा। हर काम का एक प्रोसेस होता है, कायदा होता है। अब मंडी आदमपुर के अंदर सीवरेज लाइन, ड्रेनेज और पीने की पाइपलाइन बहुत बड़े काम है, ये वो बिछाए जा रहे हैं। कोई एक दिन में मुझे कोई तरीका, कोई उपाय बता दे कि एक दिन में ये तीनों काम कैसे किए जाए, मैं वैसे कर लूँगा। जो समय लगता है वो तो लगेगा, लेकिन ऐसे बड़े बड़े काम हैं जो आने वाले पचास, साठ, सत्तर साल लोगों को सुविधा देंगे। आठ सौ करोड़ के काम हो रहे हैं, इनमें सड़कों सड़कें बन रही है, खाड़ बन रहे हैं। पांच गांव के अंदर हमने बिजली घर मंजूर करवाए हैं, चार गांव में वाटर वर्क्स मंजूर करवाए हैं। तो और इसके इसके अलावा भी कई ऐसे विकास कार्य जिनकी हमें विस्तृत सूची हमारे पास है। और सूची इसलिए रख रहे हैं ताकि जो विपक्ष के लोग जो बंद बातें करते हैं, जो अंधेरे में तीर मारने का प्रयास करते हैं, उसको हम जवाब दे पाएं। क्योंकि हम चौधरी भजनलाल परिवार और भारतीय जनता पार्टी हमेशा फैक्ट फैक्चुअली फैक्चुअल बात करते हैं, तथ्यों के आधार पर बात करते हैं और आगे भी करते रहेंगे।
अच्छा भव्य जी, आप भजनलाल, चूंकि भजनलाल की फैमिली से हैं, तो भजनलाल की ही लीगेसी को आप फॉलो कर रहे हैं या भारतीय जनता पार्टी की जिस तरह की कार्यशैली है, मतलब किसे आप सबसे अधिक तवज्जो देते हैं?
ये दोनों ही है। चौधरी भजनलाल जी का, का मैं खून हूँ, उनसे सब कुछ मैंने सीखा है और मैं तो उनके पैर की धूल के बराबर भी नहीं हूँ। इतने बड़ी वो हस्ती थी और मैं समझता हूँ कि पूरे हिंदुस्तान में आपको उन जैसा शायद नेता नहीं मिलेगा। तो काफ़ी कुछ उन्होंने सिखाया है। और भाजपा की बात करें तो मैं जब हम कांग्रेस में भी थे तब मैं विशेष तौर पर मोदी जी से प्रभावित रहता था, जिस प्रकार से वो देश प्रेम की भावना के साथ और देश सेवा की भावना के साथ काम कर रहे थे और कर रहे हैं। और जब भाजपा में शामिल भी हुए तो मैं बड़ा प्रभावित रहा हुआ हूँ जिस प्रकार से भाजपा एक बड़ी ही संगठित पार्टी है, एक कार्यकर्ता आधारित पार्टी है, अनुशासन आधारित पार्टी है, विचारधारा आधारित पार्टी है। तो बहुत ही प्रोफेशनल ढंग से, बहुत ही बारीकी के साथ, बहुत ही मेहनत के साथ यहाँ काम होता है। तो दोनों चीज़ों से मैं प्रभावित हूँ और बहुत कुछ सीख भी रहा हूँ, आगे बहुत कुछ सीखना भी है।
अच्छा, आपके फादर भी चाहते हैं कि आप किसी बड़े पद पर रहें सरकार में।
आप कह रहे थे काम नहीं चल रहे, देखो आपके सामने है प्रत्यक्ष, आप देखो कैमरा लगाई लगाइए आप, ये काम चल रहे हैं, पाइप पाइपलाइन बिछाई जा रही है। जिस रोड पे हम लोग अभी जा रहे हैं ये भी रोड मेरे कार्यकाल में बनी है।
आगे अगर आप विधायक बने बनते हैं तो चलिए यही सवाल कर लेती हूँ, तो पहला सबसे पहला काम क्या करेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो जो हमारे पास मेरे डेढ़ साल के अंदर हमारे इतने साथी आए थे मांग पत्र के साथ, अब डेढ़ साल में सारे काम पूरे होने संभव नहीं है। फिर भी मैं समझता हूँ 800 करोड़ के काम लाना डेढ़ साल के अंदर अपने आप में काफ़ी अच्छी सबके सहयोग के अपने उपलब्धि हासिल की है। तो जो पेंडिंग काम हमारे पास है, जो खाड़ के है, खेतों के रास्ते के है, ढाणियों में बिजली के है, इनको मैं प्रायोरिटी दूंगा। कुछ आ, कई जगहों पर खेत हमारे ना ढाणियाँ बहुत है आदमपुर हलके में, सबसे ज़्यादा ढाणियाँ नब्बे नब्बे हलकों में आदमपुर में है। और कई जो सरकारी पॉलिसीज़ है, जो नियम है, वो अक्सर गांव तक सीमित रहती है। तो मैंने विधानसभा में आवाज़ उठाई थी और आगे भी इसकी लड़ाई लड़ूंगा। और हमने, हमारी सरकार ने इस पर कार्रवाई करी भी है कि कई मुद्दों पर कि ढाणियों में अब या तो अलग से बजट दो या पॉलिसी में कोई रिलैक्सेशन दो, ताकि जो मूलभूत सुविधाएं जिसका आप जिक्र कर रहे थे, चाहे खाल है, सिंचाई का पानी है, पीने का पानी है, रास्ते, बिजली है, ये चार चीज़ें तो होनी चाहिए। तो ये हमारे जो पेंडिंग काम है इनको मैं प्रायोरिटी दूंगा। इसके अलावा एक दो बड़े काम मैं ज़रूर करना चाहूँगा। एक स्पोर्ट्स से रिलेटेड, कि हमारे यहाँ स्पोर्ट्स का क्रेज़ बहुत ज़्यादा है, यूथ बहुत है, तो एक बड़ा कोई स्टेडियम हो या वो करना चाहूँगा। और एक जो सिविल हॉस्पिटल हमारे हिसार के अंदर है, उसमें चाहे इक्विपमेंट की बात करें, चाहे डॉक्टर्स और अन्य जो उसकी बात करें, उनमें कमी है, तो उसको उसमें भी सुधार लाना चाहूँगा मैं।
अच्छा, सरकार बनती है अगर बीजेपी की तो खुद को किस पद पर देख रहे हैं?
देखिए, सरकार बन रही है, एफ एन बट का सवाल नहीं है, सरकार ज़रूर बनाएंगे। जो कांग्रेस पार्टी के लोग हैं ये तो सिर्फ शोर मचाते, लेकिन दुकान में माल नहीं है इनके। सरकार जरूर बनाएंगे। दस साल से बहुत ही ईमानदारी के साथ हमारी सरकार ने काम किए हैं। जिस भी गांव में मैं जाता हूं, हर जगह मुझे लोगों, कहीं दस लोग, कहीं पाँच लोग, डिपेंडिंग ऑन कितनी संख्या है, लोग मुझे मिलते हैं जी हम इतने प्रभावित है सरकार से, क्योंकि हमारे गरीब लोग हैं और घर बैठे ही मेहनत के आधार पर हमारे बच्चों को नौकरी मिली है, बिना कर्ची बिना पर्ची के। इतनी बड़ी बात है, जहाँ की जो कांग्रेस दस साल की सरकार थी उसमें गरीब आदमी सोच भी नहीं सकता था सरकारी नौकरी के बारे में, तो उसको देखते हुए सरकार बनाएंगे। और पद की आपने बात करी, मैं तो एक सिपाही हूँ, एक कार्यकर्ता हूँ भाजपा का, और मैं, मैं बड़ा खुशनसीब समझता हूँ कि मुझे इतने कम उम्र में प्रदेश की सबसे बड़ी बड़ी पंचायत में जाने का अवसर मिला। और इसके अलावा भी मुझे <coughs> सौ युवा मोर्चा का प्रदेश प्रभारी भी बनाया है, तो उस नाते से मैं सेवा कर रहा हूँ, युवाओं के, के मुद्दे उठा रहा हूँ। इसके अलावा भी कोई जिम्मेदारी अगर मुझे मिलती है, मैं हर प्रकार से तैयार हूँ। सॉरी, <coughs> गला सूख जाता है ना मेरा।
हाँ, आ, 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 पानी पी सकते।
गला खराब भी चल रहा है।
अच्छा, आपके दादाजी चौधरी भजन लाल मुख्यमंत्री रहे हैं तीन बार, आपके चाचा जी डिप्टी सीएम रहे हैं, पिताजी को भी थी एक उम्मीद सीएम बनने की।
देखिए, उम्मीद तो, उम्मीद है तो दुनिया कायम है, उम्मीद तो सभी कर सकते हैं और चौधरी कुलदीप जी का पिताजी का बनता भी है, क्योंकि आ, मैं ये नहीं इसलिए नहीं कह रहा कि मैं उनका बेटा हूँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि उनको मैं बहुत नज़दीकी से जानता हूँ। आप भी, आप कह रहे हैं, आप भी उन, आपने भी उनसे बात करी होगी, तो मैं, मैं दावे से कह सकता हूँ कि कोई आदमी अगर कोई इंसान यदि पिताजी से मिल ले तो वो प्रभावित हुए बगैर नहीं जाता। ऐसी उनकी एक मैग्नेटिक करिश्मेटिक पर्सनालिटी है, मेहनती है, संघर्षशील है। प्रदेश के एकमात्र ऐसे नेता है जिन्होंने पूरे प्रदेश का भ्रमण ढाई बार किया हो। किसानों के लिए खुद आगे, आमतौर पे लोग नेतागिरी जरूर करते हैं, लेकिन जब, जब, जब काम का समय आता है जब, तो उस, उस समय पीछे हटने का काम करते हैं। तो सबसे पहले प्रथम पंक्ति में खड़े होते हुए उन्होंने लाठी खाने का काम किया। पढ़े लिखे हैं, बहुत अच्छी, अच्छा विजन है उनका प्रदेश को लेकर। किस्मत, किस्मत ने, मुकद्दर ने उनका साथ नहीं दिया, वो दुर्भाग्यपूर्ण है। लेकिन और मैं समझता हूँ ये कहीं ना कहीं प्रदेश का भी दुर्भाग्य है कि वो उनको पिताजी के उस प्रकार से सेवा लेने का मौका नहीं मिला। लेकिन मुझे भरोसा है कि भगवान के घर में देर है, अंधेर नहीं है, और मुझे विश्वास है कि भविष्य में उनको अपने कद के अनुसार, क्षमता के अनुसार जिम्मेदारी मिलेगी और वो पूर्ण रूप से प्रदेश की और आने वाले समय में देश की भी सेवा करने का काम करेंगे।
तो क्या विधानसभा से कभी भव्य को हम लोकसभा में देख सकते हैं या राज्यसभा में?
देखिए, anything is possible in politics, और मैं, आ, मैंने हमेशा मेहनत से काम किया है, लेकिन उस तरह से मैं महत्व, महत्वाकांक्षी नहीं हूँ। मैं, आ, जो मुझे जिम्मेदारी हमारी जनता देगी या पार्टी देगी, नेतृत्व देगा, मैं हर प्रकार से तैयार रहूँगा। जब मैं पॉलिटिक्स में एंटर करने की मैंने ठानी थी, सोची थी, तो मैंने, मुझे इस बात का एहसास था कि मैं एक पॉलिटिकल फैमिली में से बिलोंग करता हूँ। ये जो परिवारवाद का जो टैग है, हमेशा मुझे उसके साथ जीना पड़ेगा। तो मैं किसी भी सूरत में इसको लाइटली फॉर ग्रांटेड नहीं लेता। बचपन से ही मैंने कोशिश करी, चाहे वो पढ़ाई के माध्यम से हो, चाहे मैंने दो साल नॉन प्रॉफिट सेक्टर में भी काम किया, उसके बाद जब से मेरा जन सेवा का राजनीति, और उसके बाद मैंने खुद के नॉन प्रॉफिट में मैंने उसकी शुरुआत करी, तो हमेशा मैंने ये कोशिश करी कि मैं एक अच्छा जनसेवक कैसे बनूं, इस पर मैंने तैयारी की और और तैयारी जारी भी है, और जो भी जिम्मेदारी मुझे आगे मिलेगी मैं हर प्रकार से तैयार रहूंगा।
अच्छा, आ, आप भी कहते हैं कि आपके फादर जो है सीएम पद के दावेदार हैं, अपनी लीगेसी को लेकर भी भजन लाल की और काम को लेकर भी। किसानों के साथ भी आप लगातार खड़े रहे हैं, लेकिन अभी हाल ही की बात करूं तो चुनाव प्रचार में दो गांवों में आपका विरोध हुआ था। उसका कारण, पहला सवाल तो यही है कि उसका कारण क्या था, और दूसरा, क्या Bhavya Bishnoi को इतना गुस्सा आता है कि उन्होंने फोन तोड़ दिया किसानों का, ऐसा आरोप लग रहे हैं?
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखो, विरोध, आ, विरोध नहीं कहूँगा मैं, कहूँ, कहूँगा आपस में भी मतभेद कई बार हो जाते हैं, और परिवार में भी हो जाते हैं। तो कुतियावाली गांव की आप बात कर रहे हैं और वहाँ पर ही थोड़ा बहुत हुआ था, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई थी, वो भी हमारे परिवार के लोग हैं और सवाल पूछना, विरोध करना सबका अपना अधिकार है। और, और उस, उस एपिसोड के बाद हमने चौधरी कुलदीप जी ने माफ़ी भी मांगी थी और, आ, और उनको मना भी लिया था। तो ये
उस समय ऐसा हुआ क्या था, मतलब एकदम सडन ही?
नहीं, पर ऐसा कुछ भी नहीं, कुछ गर्मा गर्मी में था और वो धक्के मुक्की में किसी के फ़ोन का नुकसान हो गया था। और आ, हम अपने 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 अपनी बात, हमने पहले अपनी बात रखी, फिर कुछ लोगों के सवाल थे, सवाल उन्होंने पूछे, उनका अधिकार है, हम जवाब देने लगे, लेकिन कुछ लोग जवाब सुनने को तैयार नहीं थे, तो इसलिए गर्मा गर्मी हो गई थी। हम जवाब दे रहे हैं, सुन तो लो आपके, हमने कहा जो काम किया, उस जवाब देने को तैयार नहीं हो, वीडियो बना रहे हो शायद, इसलिए वीडियो खराब हो रही हो क्योंकि जवाब आ रहे हैं सामने से, इसलिए शायद वो गर्मा गर्मी हो गई। लेकिन परिवार के लोग हैं हमारे और, और कोई बात नहीं, चलता रहते हैं, हमारे घर के लोग हैं।
जी अच्छा, इस सीट पर एससी ओबीसी वोटर्स भी ठीक ठाक हैं, जो आपके अपोजिट है, ओपोनेंट हैं चंद्र प्रकाश, वो खुद ओबीसी समाज से आते हैं, तो वोट कट सकते हैं या इस बार ओबीसी कोई दाव खेल सकता है?
ये हम जात पात की बात क्यों करते हैं, दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई, हम लोग फिर भी जाति पाति में उलझे हुए हैं। हमारे चौधरी भजनलाल परिवार के द्वार पे या भाजपा पार्टी के द्वार पे कोई भी काम लेकर आता है, मैं ये तो नहीं पूछना कि आपकी जात क्या है या आपका धर्म क्या है। आदमपुर का एक एक इंसान मेरा परिवार एक सदस्य है और हमने सब छत्तीस बिरादरी के काम उसी दृष्टि के साथ किए हैं। तो मैं जात पात की मैं घुसना भी नहीं चाहूँगा कि सभी हमारे यहाँ परिवार के लोग हैं और यहाँ जाति पाति का नैरेटिव चलता भी नहीं है कि वहाँ पे लोग, आदमपुर के लोग बड़े शाणे हैं। एक कारण है कि छप्पन साल से लोगों का विश्वास कायम रखने में कामयाब रहे कि हम सबको एक परिवार के नाते हम सब लोगों को ट्रीट भी करते हैं और मानते भी हैं।
अच्छा, आप भजन लाल की ही लीगेसी को फॉलो करेंगे या हम Bhavya Bishnoi के भी कोई पॉलिटिकल करियर को खुद से ही, खुद के चेहरे को ही मजबूती से देख सकते हैं?
देखिए, जैसे मैंने कहा, स्वर्गीय चौधरी भजनलाल जी अपने आप में एक महान आत्मा थी और उनका मुकाबला तो कोई कर भी नहीं सकता। तो अगर मैं कहूँ कि मैं सिर्फ तो कंपैरिजन तो करना भी नहीं चाहिए क्योंकि it's a lost cause, it's a lost battle. तो मैं जो भी मैंने सीखा है उन्हीं से सीखा है, पिताजी से सीखा है और बावजूद उसके मैं कोशिश करूंगा कि मैं कुछ, मेरी कुछ ऐसी उपलब्धियां सामने आए जो जिस, जिससे लोग भी प्रभावित हो। और अगर मैं अपने जीवन काल में चौधरी कुलदीप जी का एक परसेंट भी अगर बनता हूं तो मैं समझ लूँगा मेरे जीवन की सबसे बड़ी जीत होगी। ऐसे महान आदमी वो थे और ऐसे महान इंसान चौधरी कुलदीप जी भी है। तो मैं तो यही कहूँगा कि मैं उन, उन्हीं से सब कुछ सीखा है और उन्हीं का एक छोटा अंश मैं होने का, बनने का प्रयास कर रहा हूँ।
अच्छा, विरोधी कहते हैं कि जहां एक समय पर चौधरी भजन लाल की प्रभाव जो था पूरे प्रदेश की सभी विधानसभा सीटों पर था, लेकिन अब बिश्नोई परिवार सिर्फ मंडी आदमपुर तक ही सीमित रह गया है, इसमें कितनी सच्चाई है?
बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है इसमें और प्रभाव आज भी पूरे नब्बे के नब्बे हलकों में है और सिर्फ हरियाणा में ही नहीं है बल्कि राजस्थान की सैंतीस सीटों पर भी है। और इसी कारण से चौधरी कुलदीप जी को राजस्थान के चुनाव में सह प्रभारी बनाया था और हरियाणा के वर्तमान चुनाव में संयोजक भी बनाया है और विभिन्न महत्वपूर्ण कमेटियों का सदस्य भी बनाया है।
राजनीतिक रूप से उस प्रकार से कामयाबी नहीं मिल पाई क्योंकि इन politics काफ़ी कुछ चीज़ें परिस्थितियों पर डिपेंडेंट होती हैं, कई बार मुकद्दर साथ नहीं देता, किस्मत साथ नहीं देती। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो जनाधार कहीं चला गया है। जनाधार आज भी है और आगे और भी ज़्यादा हम इसको मजबूत करने का हम काम करेंगे।
आपके चाचा कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं, उन्हें कैसे मजबूती देंगे?
ताऊ जी है मेरे वो, और आ, हमारे पारिवारिक तौर पर हमारे संबंध बहुत अच्छे हैं। हालांकि हमारी राजनीतिक विचारधारा अलग है, तो उस पर हम फिर हम हस्तक्षेप नहीं करते। वो उनका उनका क्षेत्र है, ये हमारा क्षेत्र है। मेरी शुभकामनाएं उनके साथ है, मेरे पिता समान है।
आखिरी सवाल, भव्य कितने वोटों से इस बार लीड लेंगे?
आंकड़ा साझा करना थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन बहुत ज़बरदस्त माहौल है। जैसे मैंने कहा, ऐसे ऐसे परिवार जुड़ रहे हैं जिन्होंने आज तक वोट नहीं दिया। उपचुनाव से बहुत बेहतर परिणाम होंगे और मुझे उम्मीद है कि 2019 के जो विधानसभा चुनाव थे चौधरी कुलदीप जी के, उससे भी बेहतर परिणाम हमें मिले, लेकिन बहुत बढ़िया जीत आदमपुर की होगी।
बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। तो ये थे हमारे साथ युवा नेता निवर्तमान विधायक Bhavya Bishnoi, जिनका दावा है कि 8 तारीख को जो नतीजे आने वाले हैं वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में ही आने वाले हैं। हालांकि ये कितना सच हो पाता है यह तो 8 तारीख के बाद ही पता लग पाएगा। कैमरामैन साहिब के साथ मैं रिंकी बत्रा, मंडी आदमपुर। नमस्कार।